हाई गैज बहुत बहुत स्वारत है आप सभी का अपना चैनल टेक्निकल कैसे में गए आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं लैप्टॉप में आप MS Word का यूज करके बच्चे को इंटर्टेन्मेंट के लिए या फिर स्टार्टिंग में बच्चे को लैप्टॉप सिखाने के लिए मौस को जो यह दोस्तों मौस होता है इसको किस तरीका से आप कंट्रोल कर पाएंगे क्योंकि शुरू में हो गया होता क है कि यह कहां चला जाएगा आपको पता ही ने चलेगा तो इसलिए कंट्रोल करने के लिए आप MS Word का यूज जो अगर आप करेंगे तो जिसमें पेंट आता है तो यहां पर आप अच्छे से इसको कंट्रोल करना सिख जाएंगे तो इसके लिए दोस्तों अच्छा होता है कि आप पेंटिंग करना सिखिए ताकि आपका मौस जो है तो पकर जैदा बन पाए तो दोस्तों आज जो है सो मौस में को कंट्रोल करना साथी साथ आपको हम MS Paint से पेंट करना भी सिखाएंगे जहां पर दोस्तों देख सकते हैं यह घर है और यह घर किस तरीका से बना जाता है सारा टूल कलर खिल करना हम आपको इस वीडियो में बताने बाले दोस्तों अगर आप भी पेंटिंग सिखना चाहते हैं अपने लैप्टॉप में कम्प्यूटर में डेक्स्टॉप पे तो आज का ये वीडियो आप देख सकते हैं दोस्तों आपको बता जाए अगर चैनल प क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद दोस्तों ये पेज आ जाएगा और कुछ इस तरह से आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा तो जिस तरीका का आप घर देखे थे उसको कैसे बनाया जाता है इसके लिए दोस्तों यहां पर सारा टूल दिया हुआ है तो यहां पर देख देना है यह एक छट छट के लिए दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यह वाला ट्रेंगल है ट्रेंगल को ले ले लिजिए और इस तरीका से आप जो है यहां पर देख लिजिए कि बैठ गया और यहां पर देख सकते हैं यह सिधा सिधा बैठ गया है इसको थोड़ा सा इध सा सुरोत बना रहेगा और इसको बीचों बीच कर देंगे दोस्तों घर में यह तियार हो गया घर में दोस्तों एक दर्वाजा भी होता है तो दर्वाजा यहां पर देंगे बीचों बीच में तो यह दर्वाजा हो गया उसके बाद दोस्तों घर में एक खिरिकी भी होता है जिससे आप विंडो से घर में हावा आने जाने की सुरूत बना रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने विंडो भी दे दिया है सेम टूसम आप उस घर के तरह आप यहाँ पर देख पाएंगे बनाना उसके बाद दोस्तों अगर आप चाहें यहाँ पर पेर पौधा लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं पेर पौधे के लिए आप इसको इस तरीका से ऐसे कर सकते हैं आपको जैसे जैसे एक चाओ वो इसे उसी तरीका से बना सकते हैं तो चलिए हम एक पेरपोध ही के तरह यहाँ पे अच्छा लगने के लिए दिखा देते हैं आपको, यह की तरीका से यह दिखेगा, तो चलिए यह पेरपोधा भी लग गया, उसके बार दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा आपको जो है सो देखने को मिलेगा, आप जिस किसी का यूज करेंगे तो आप असानी से उसे कर सकते हैं, दोस्तों अब आता है color fill करने के बारे, तो चलिए यहाँ पे आपको कौन सा color लेना है, तो आप देख लिजिए, तो यहाँ पे हम लेंगे black, यहाँ पे black लिए, और यहाँ पर देख सकते हैं, लिखा हुए fill with color, चलिए इ दिवाल का तो दिवाल को इस कलर से कर दिए फिर खिरकी खिरकी को दोस्तों ये दोनों कलर डालेंगे गेट रह गया तो गेट में दोस्तों ये कलर डालेंगे और गेट में दोस्तों अगर आपको डिजान बनाना चाहते हैं तो भी आप आसानी से बना पाएंगे और ये पिर पोधा तो पीर पोधा दोस्तों ग्रीन होता है तो इसको ग्रीन से करेंगे यह देखिए ग्रीन हो गया उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यह ग्रीन ग्रीन हो गया और सारा वो ग्रीन ही कर देते हैं तो देख सकते हैं ये घर जो है से complete बन चुका है आप printing बहुत ही आसान है आप इसे आसानी से safe पाएंगे दोस्तो इसी तरीका से आप घर ही बना सकते हैं computer बना सकते हैं mobile बना सकते हैं MS Paint का यूज करके जिससे आपका mouse का पकर भी अच्छा हो पाएंगा और दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि इस तरह में design बना है तो ये बहुत ही simple होता है दोस्तो बनाना देखे ये ले लिजिए और यहां पे आप असानी से design बना पाएंगे ये हो गया कुछ इस तरह का से करते करते आप design को create कर पाएंगे इसे असानी से आपस में जोड़ देचे तो देखे इसे जोड़ते जोड़ते आप यहां तक अगर ला देंगे तो ये देखने में बहुत ही खूसरत लगेगा जैसे देखके आप असानी से गहर को design दे सकते हैं तो दोस्तों उमीद करते हैं देखे दोस्तों ये जे gate है इस gate में अगर आप इसको बनाएंगे तो और भी बेतर लगेगा देखे ये बन रहा है तो कितना अच्छा दिखेंगे कि गेट है अच्छा दिख रहा है इसी तरीका से आप इसे बना लीजिए देखें ये गेट भी बन गया तो कुछ इस तरीका से आप एमस्पेंट का यूज़ करके मस्पेंट को सीख सकते हैं और मौस पर पकर आपका अच्छा खासा बन जाएगा दोस्तों वीडियो पसंदे वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल पर पहली बाइस जोड़ ज़ लाइक केजिए दोस्ते ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद